Hello everyone, welcome to our YouTube channel Akanksha GS Hub. आज के इस वीडियो में हम क्लास एट्थ का जियोग्राफी देखेंगे, एनसीईआरटी का फुल कॉन्सेप्ट देखेंगे, जिससे क्वेश्चन आते हैं, फैक्ट पूरा देखेंगे और प्रीवियस ईयर हम कर ही रहे हैं और इसका हम प्रीवियस ईयर भी करा चुके हैं क्लास सिक्स सेवन्थ एट्थ की जियोग्राफी की चैप्टर वाइज। अभी हम चैप्टर वाइज कॉन्सेप्ट देखेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा हमारा। अगर वीडियोज़ पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कॉमेंट भी करिएगा। तो फिर शुरू करते हैं। पहला जो चैप्टर है हमारा संसाधन। संसाधन एक ऐसा स्रोत है जिसका उपयोग मनुष्य अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए करता है। हमारे पर्यावरण में उपलब्ध हर वह वस्तु संसाधन कहलाती है जिसका इस्तेमाल हम अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कर सकते हैं। तो संसाधन इसको कहते हैं। उपयोगी देखो, प्राकृतिक संसाधन, मानवीय सं, सं, संचार, मानव निर्मित संसाधन, ये सभी जो हैं वस्तुओं का उपयोग मनुष्य की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। प्रयोज्यता क्या होता है? एक वस्तु अथवा पदार्थ की उपयोगिता अथवा प्रयोज्यता उसे एक संसाधन बनाती है। देखो मूल्य क्या होता है, कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है। देखो अभी आपसे पूछता है, यही क्वेश्चन आता है, कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है, जैसे धातुओं का आर्थिक मूल्य होता है, लेकिन सभी संसाधनों का आर्थिक मूल्य नहीं होता है। समय और प्रौद्योगिकी दो महत्वपूर्ण कारक है जो पदार्थों के संसाधन में परिवर्तित कर सकते हैं, मतलब जो पदार्थ को क्या करते हैं, संसाधन में परिवर्तित कर सकते हैं। आग की खोज से खाना पकाने और पहिए के आविष्कार से बसे अनंत परिवहन की नवीनतम विधियों का विकास हुआ और जल विद्युत बनाने और प्रौद्योगिकी ने तेजी से बहते जल से ऊर्जा उत्पन्न करके उसे एक महत्वपूर्ण संसाधन बना दिया। पेटेंट क्या है? पेटेंट इसका तात्पर्य किसी विचार अथवा आविष्कार एकमात्र अधिकार से है, याद रखिएगा। प्रौद्योगिकी क्या है? किसी कौशल करने अथवा वस्तु बनाने में नवीनतम ज्ञान का अनुप्रयोग प्रौद्योगिकी कहलाता है। संसाधन के प्रकार हम देखते हैं। संसाधन जो संसाधन प्रकृति से प्राप्त होते हैं उसे और अधिक संशोधन के बिना उपयोग में लाए जाते हैं, प्राकृतिक संसाधन कहलाते हैं। वायु जिसमें हम सांस लेते हैं, हमारी नदियां और झीलों का जल, मृदा और खनिज सभी प्राकृतिक संसाधन हैं। विभिन्न समूहों में प्राकृतिक संसाधनों का वर्गीकरण उनके विकास और प्रयोग के स्तर पर उद्गम, भंडार एवं वितरण के अनुसार किया जाता है। अब हम वास्तविक संसाधन देखते हैं। वास्तविक संसाधन वे संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा ज्ञात होती है। इन संसाधनों का इस समय उपयोग किया जा रहा है। महाराष्ट्र में दक्कन की पठार काली मिट्टी के भरपूर निक्षेप सभी वास्तविक संसाधन हैं। संभाव्य संसाधन क्या होते हैं? वे संसाधन जिनकी संपूर्ण मात्रा ज्ञात नहीं है, लेकिन इसका उपयोग भविष्य में किया जा सकता है। लद्दाख में पाया गया यूरेनियम संभाव्य संसाधन का एक उदाहरण है जिसका उपयोग भविष्य में किया जा सकता है। उत्पत्ति के आधार पर संसाधन अब हम लोग देखते हैं। जैव संसाधन सभी जैव वस्तुएं होती हैं जैसे पौधे, जंतु आदि। अजैव संसाधन निर्जीव वस्तुएं जैसे मृदा, चट्टान आदि होती हैं। प्राकृतिक संसाधन का विस्तृत रूप। नवीकरणीय संसाधन वे संसाधन हैं जो शीघ्रता से नवीकृत अथवा पुनः पूरित हो जाते हैं। इनमें से कुछ असीमित और उन, उन पर मानवीय क्रियाओं का प्रभाव नहीं होता, जैसे सौर और पवन ऊर्जा। नवीकरणीय संसाधन जैसे जल, मृदा और वन का लापरवाही से किया गया उपयोग उनके भंडार को प्रभावित कर सकता है। देखो नवीकरणीय आप याद रखना वो संसाधन होते हैं जो शीघ्र से नवीनतम अथवा पुनः पूरित हो जाते हैं, इनको कर सकते हैं। लेकिन अनवीकरणीय उसके नाम से पता चल रहा है कि ये नहीं हो पाते हैं।
अनवीकरणीय संसाधन वे हैं जिनका भंडार सीमित है। ये भंडार एक प्रकार पर्याप्त होने के बाद नवीकृत अथवा पुनः पूरित होने में हजारों वर्ष लग सकते हैं। अनवीकरणीय संसाधन जैसे कोयला हो गया, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस जो मानव जीवन की अवधि से बहुत ही मतलब अधिक है। संसाधन के वितरण अब हम लोग देखते हैं। सर्वव्यापक जो जो संसाधन सभी जगह, जो संसाधन होते हैं ना, संसाधन ये क्या होते हैं, सभी जगह जाते हैं। जैसे वायु जिस जिन जिसमें हम लोग सांस लेते हैं। अस्थानिक, अस्थानिक क्या होते हैं, वे संसाधन जो कुछ निश्चित स्थानों पर ही पाए जाते हैं, जैसे तांबा और लौह अयस्क। प्राकृतिक संसाधनों का वितरण भूभाग, जलवायु, ऊंचाई जैसे अनेक भांति कारकों पर निर्भर करता है। मानव निर्मित, देखो इसके नाम से पता चल रहा है मानव निर्मित मानव के द्वारा बनाए गए। कभी कभी प्राकृतिक पदार्थ तब संसाधन बन जाते हैं जब उनका मूल रूप बदल दिया बदल दिया जाता है। जैसे लौह अयस्क उस समय तक संसाधन नहीं था जब तक मानव ने उसे लोहा नहीं बनाना सीखा था। मानव प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग पुल, सड़क, मशीन और वाहन बनाने में करते हैं, जो मानवीय निर्मित संसाधनों के नाम से जाने जाते हैं। प्रौद्योगिकी भी एक मानव निर्मित संसाधन है। मानव संसाधन, लोग और अधिक अधिक मतलब लोग जो है और अधिक संसाधन बनाने के लिए प्रकृति का सबसे अच्छा उपयोग तभी कर सकते हैं जब उनके पास ऐसा करने का ज्ञान, कौशल तथा प्रौद्योगिकी उपलब्ध हो। मानव संसाधन का विकास अधिक संसाधनों के निर्माण में समर्थ होने के लिए लोगों की कौशल में सुधार करना है। संसाधन संरक्षण, संसाधनों का सतर्कता, सतर्क मतलब कि सतर्क पूर्वक जो था वो उपयोग करना, उन्हें नवीकरण के लिए समय देना है। सतत पोषणी विकास, देखो यहाँ से भी क्वेश्चन आता है। सतत पोषणी विकास संसाधनों का उपयोग करने की आवश्यकता और भविष्य के लिए उनके संरक्षण में संतुलन बनाए रखना सतत पोषणी विकास कहलाता है। हमारा सेकेंड चैप्टर शुरू होता है, भूमि, मृदा, जल, वनस्पति और वन्य जीवन संसाधन। विश्व की 90 परसेंट प्रतिशत जनसंख्या भूमि क्षेत्र पर 30 परसेंट भाग पर ही रहती है। देखो 30 परसेंट पर ही रहती है, 70 परसेंट प्रतिशत भूमि पर या तो विरल जनसंख्या है या तो वह निर्जन है, मतलब या फिर कोई नहीं है, या फिर वहाँ पे एकदम निर्जन है, पानी वगैरह है या फिर रहने के लायक नहीं है। सिर्फ 30 परसेंट मतलब पूरे वर्ल्ड में जितना ये मान लीजिए एरिया हो गया, इसमें सिर्फ 30 परसेंट पे लोग रहते हैं, बाकी ये सब 70 परसेंट यूज़ के लायक नहीं है। भूमि, सभी महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों में भूमि शामिल है। पृष्ठ, देखो भूपृष्ठ के कुल क्षेत्रफल लगभग 30 परसेंट भाग भूमि है। यही नहीं, इसे थोड़े से प्रतिशत के भी सभी भाग आवास के योग्य नहीं है। भूमि और जलवायु के भिन्न भिन्न लक्षणों के कारण विश्व के विभिन्न भागों में जनसंख्या का वितरण असमान पाया जाता है। ऊबड़ खाबड़ स्थलाकृति, पर्वतों के तीव्र ढाल, मरुस्थल संघनन, विरल क्षेत्र। भूमि उपयोग, भूमि का उपयोग विभिन्न कार्यों के लिए किया जाता है, जैसे कृषि, वानिकी, खनन, सड़क, उद्योग आदि भौतिक कारकों द्वारा निर्धारित किया जाता है। जैसे स्थलाकृति, मृदा, जलवायु, खनिज जल की उपलब्धता, मानवीय कारक, कारक, कारक द्वारा भूमि का उपयोग प्रतिरूप के महत्वपूर्ण निर्धारक हैं। जैसे जनसंख्या, प्रौद्योगिकी, निजी भूमि, निजी भूमि व्यक्तियों के स्वामित्व में होती है, सामुदायिक भूमि समुदाय के स्वामित्व में होती है। जनसंख्या बढ़ने, कृषि योग्य भूमि का विस्तार, भूस्खलन, मृदा अपरदन, मरुस्थ मरुस्थल मतलब कि मरुस्थलीकरण पर्यावरण के लिए प्रमुख खतरा है।
भूमि संसाधन का संरक्षण। भूमि संसाधन का संरक्षण बढ़ती जनसंख्या तथा इसकी बढ़ती मांगों के कारण वन में वन भूमि, कृषि योग्य भूमि के बड़े पैमाने पर विनाश हुआ। इससे इस प्राकृतिक संसाधन के समाप्त होने का डर पैदा हो गया। इसलिए वन रोपण, रासायनिक कीटनाशकों और उर्वरक उर्वरक जो होते हैं, विनियमित उपयोग तथा अतिचारण पर रोक रोक आदि भूमि संरक्षण के लिए प्रयुक्त कुछ सामान्य तरीके हैं। मृदा मृदा के पृष्ठ पृष्ठ पर दानेदार कणों के आवरण की पतली परत मृदा कहलाती है। यह भूमि से निकटता से जुड़ी हुई है। स्थल रूप से मृदा के प्रकार निर्धारित करते हैं। मृदा का निर्माण चट्टानों से प्राप्त खनिजों एवं जौ जैव जो पदार्थ होते हैं भूमि पर पाए जाने वाले खनिजों से होता है। यह अपच यह अपक्षय की प्रक्रिया के माध्यम से बनती है। खनिज एवं जैव जैव पदार्थों का सही मिश्रण मृदा को उपजाऊ बनाता है। केवल एक सेंटीमीटर मृदा को बनने में सैकड़ों वर्ष लग जाते हैं। मृदा निर्माण के कारक मृदा निर्माण के मुख्य कारक मतलब जो है जनक शैल का स्वरूप है और ज, मतलब कि जो जलवायु कारक है। मृदा निर्माण के अन्य कारक स्थलाकृति, जैव पदार्थों की भूमिका और मृदा के संगठन संगठन में लगा समय। मृदा का निम्नीकरण, मृदा अपरदन और क्षीणता मृदा संसाधन के लिए दो प्रमुख खतरे। मानवीय और प्राकृतिक दोनों ही कारकों में मृदाओं का निम्नीकरण हो सकता है। मृदा के निम्नीकरण में सहायक कारक वनोन्मूलन, अतिचारण, रासायनिक उर्वरक और कीटनाशकों का अत्यधिक उपयोग, वर्षा दोहन, भूस्खलन और, और बाढ़ आदि ये सब। मृदा के संरक्षण के उपाय, मल्च बनाना। देखो मल्च, ये सब क्वेश्चन आता है। मल्च बनाना, पौधों के बीच अनावरित भूमि जैव पदार्थ जैसे प्रवाल से ढक दी जाती है, इससे मृदा की आर्द्रता रुकी रहती है। मल्च बना के। वेदिका फॉर्म, ये तीव्र ढालों पर बनाए जाते हैं, मतलब तीव्र ढाल पे बनाए जाते हैं ताकि सपाट सतह फसल उगाने के लिए उपलब्ध हो जाए। इनसे पृष्ठीय प्रभाव और मृदा अपरदन कम हो सकता है। समुच्च रेखीय जुताई, एक पहाड़ी ढाल पर समुच्च रेखा के समांतर जुताई ढाल से नीचे बहते जल के लिए प्राकृतिक अवरोध का निर्माण करती है। रक्षक मेखलाएं तटीय प्रदेशों में शुष्क प्रदेशों में पवन गति रोकने के लिए वृक्ष कतारों में लगाए जाते हैं ताकि मृदा आवरण को बचाया जा सके। चट्टान बांध या जल के प्रवाह को कम करने के लिए बनाए जाते हैं। यह नालियों की रक्षा करते हैं और मृदा क्षति को रोकते हैं। जल जल क्या इसको देखते हैं। जल एक महत्वपूर्ण नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है। भूपृष्ठ के तीन चौथाई भाग जल से ढका हुआ है। पृथ्वी पे सबसे ज्यादा जल है, इसलिए पृथ्वी को नीला ग्रह भी कहते हैं। लगभग तीन दशमलव पाँच अरब वर्ष पहले जीवन आदि महासागरों से ही प्राप्त हुआ है। आज ही महासागर पृथ्वी की सतह के दो तिहाई भागों को ढके हुए हैं। महासागरों का जल लवणीय है और मानवीय उपयोग के लिए उपयुक्त नहीं, क्योंकि यह लवणीय जल है। देखो अलवणीय जल, यहाँ से क्वेश्चन आता है। अलवणीय जल 2.7 परसेंट है। देखो है तो 2.7 परसेंट, लेकिन यूज के लिए सिर्फ हम एक ही परसेंट करते हैं, सिर्फ यूज हम एक ही परसेंट में करते हैं। सत्तर प्रतिशत भाग भर बर्फ के रूप में अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड और प्रदेशों में पाया जाता है। एक प्रतिशत जल मानव भोग के लिए उपयुक्त है। यह भौम जल, भौम जल नदियों, वायुमंडल जलवाष्प के रूप में पाया जाता है।
वर्ष देखते हैं। वर्ष 1975 में मानव उपयोग के लिए जल की खपत 3850 घन किमी प्रति वर्ष थी, जो वर्ष 2000 में बढ़कर 6000 घन किमी प्रति वर्ष हो गए, से भी अधिक हो गई। एक टपकता जल, देखो एक टपकता जल ये क्वेश्चन पूछता है, वर्ष में कितना लीटर जल व्यर्थ करता है, तो बारह सौ, बारह सौ लीटर जल व्यर्थ कर देता है। वर्षा जल संग्रहण में औसतन दो घंटे की वर्षा एक दौर एक दौर पर आ, जो है आठ हजार लीटर जल बचाने के लिए काफ़ी है। औसतन का एक भारतीय नागरिक प्रतिदिन लगभग 135 लीटर जल का उपभोग करता है। जल की उपलब्धता की समस्याएं और देखो कहाँ कहाँ पे, अफ्रीका है, पश्चिमी एशिया में, पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका में, दक्षिणी अमेरिका के भाग, ऑस्ट्रेलिया और लवणी जल की आपूर्ति की कमी का मतलब कि ये लोग सामना कर रहे हैं। प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव हम लोग देखते हैं अब। प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव केवल स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल के बीच जुड़े एक सक्रिय क्षेत्र में ही पाए जाते हैं, जिसे हम जैवमंडल कहते हैं। देखो आपसे ये भी क्वेश्चन पूछ लेगा, वह प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव किसमें पाए जाते हैं, तो स्थल मंडल दे देता है, तो बहुत से लोग स्थल मंडल कर देते हैं, लेकिन स्थल मंडल नहीं, ये सब जैवमंडल के अंतर्गत आते हैं। परितंत्र क्या है? परितंत्र देखो, जैवमंडल में सभी जीवित जातियां जीवित रहने के लिए एक दूसरे से परस्पर संबंधित और निर्भर, निर्भर रहती है। वनस्पति क्या है? बहुमूल्य संसाधन है। वनस्पति जो है बहुमूल्य संसाधन है। पौधे हम इमारती लकड़ी दे, देते हैं। पौधे में क्या देते हैं? इमारती लकड़ी, ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं और फल, गोंद, कागज प्रदान करते हैं। अब हमारा दो चैप्टर पूरा हो गया, अब हम तीसरा चैप्टर देख रहे हैं कृषि। कृषि से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, इसको देखते हैं। ए, देखो एपीकल्चर शब्द की उत्पत्ति लैटिन एगर यानी एग्री, जिसका अर्थ है मृदा, और कल्चर जिसका अर्थ क्या है कृषि। कृषि या जुताई करने से है, पौधे से एग्रीकल्चर हो गया। पहली बात तो एपीकल्चर नहीं, एग्रीकल्चर, एग्री एग्रीकल्चर जो हमारा कृषि होता है। पौधे से परिष्कृत उत्पाद तक के रूपांतरण में तीन प्रकार की आर्थिक क्रियाएं होती हैं। प्राथमिक क्रियाएं क्या होती हैं? प्राथमिक क्रियाएं जो होती है ना, प्राकृतिक संसाधनों के उत्पादन और निष्कर्षण से है, कृषि, मत्स्यन, पशुपालन आदि। द्वितीय क्रियाएं जो हो गई इन संसाधनों के प्रसंस्करण से संबंधित, जैसे हो गए इस्पात हो गया, विनिर्माण हो गया, डबल रोटी पकाना, कपड़ा बुनना, ये सब हो गए। तृतीय क्या होती है? देखो ये पूछ लेगा कौन सा तृतीय क्षेत्र का है या प्रथम। वैसे जीके जीएस के लिए भी आप किसी की तैयारी कर रहे हो तो ये भी पूछ लेता है। तृतीय क्रियाएं क्रियाएं जो सेवा क्षेत्र के कार्य हो गई, जैसे यातायात, व्यापार, बैंकिंग आदि। अब एग्रीकल्चर कृषि को देखते हैं। देखो इस कौन कौन से अंतर्गत क्या होता है। सेरीकल्चर रेशम, रेशम उत्पादन के लिए ये आपको मिलाने के लिए आ जाता है, ये हर बार आता है। सेरीकल्चर क्या है? रेशम उत्पादन। कैसे याद रखना है आपको? सेरी से से शुरू हो रहा है, इसके रे के बाद स है, तो याद रखना रेशम हो गया। पीसी कल्चर, पीसी कल्चर का याद रखना मत्स्य पालन, मत्स्य पालन होता है। पीसी कल्चर क्या होता है? मत्स्य, मतलब कैसे याद रखना मत्स्य पालन। पी से यहाँ देखो पालन है और यहाँ से पीसी है, तो इस तरह से याद करेंगे, छोटे छोटे जो ट्रिक्स होते हैं तो ताकि भूले नहीं। विटीकल्चर, विटीकल्चर से अंकु, अंगूर की खेती होती है, अंगूर की खेती होती है। वहीं एपीकल्चर हो, होगा तो मधुमक्खी पालन, मधुमक्खी पालन।
अब हम कृषि देखते हैं। कृषि एक प्राथमिक क्रिया है। फसलों, फलों, सब्जी, फूलों को उगाना और पशुधन पालन इसमें शामिल है। विश्व में 50 परसेंट लोग कृषि से संबंधित क्रियाओं में संलग्न है, यानी विश्व में 50 परसेंट लोग जो है क्या करते हैं, कृषि करते हैं। भारत की दो तिहाई जनसंख्या अब तक की कृषि पर निर्भर है। भारत की दो तिहाई जनसंख्या किस पर निर्भर है? कृषि पर। अनुकूल स्थलाकृति, मृदा और जलवायु कृषि क्रियाकलाप के लिए अनिवार्य है। जिस पर, जिस भूमि पर फसलें उगाई जाती हैं कृषिगत भूमि कहलाती हैं। कृषि तंत्र, इसके महत्वपूर्ण निवेश बीज, मशीनरी और श्रमिक है। जुताई, बुआई, सिंचाई, निराई और कटाई इसकी कुछ संक्रियाएं हैं। इस तंत्र के अंत-, निर्गतों के अंतर्गत फसल, ऊन, डेयरी और कुक्कुट उत्पाद आते हैं। इसके अंदर क्या क्या आते हैं? ऊन, डेयरी और कुक्कुट के उत्पाद। कृषि के प्रकार, विश्व में कृषि विभिन्न तरीकों से की जाती है। भौगोलिक दशाओं, उत्पादन की मांग, श्रम, प्रौद्योगिकी के स्तर पर के आधार पर किए जाते हैं। कृषि दो मुख्य प्रकारों में वर्गीकृत है, निर्वाह कृषि और वाणिज्यिक कृषि। देखो अब इसको हमको देखना है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आता है। निर्वाह कृषि, इस प्रकार की कृषि कृषक परिवार की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जाता है। इसमें पारिवारिक श्रम उपयोग किया जाता है। इसमें पारिवारिक और परिवार की मतलब की आवश्यकताओं को पूरी करने के लिए किया। निर्वाह कृषि क्या होता है? गहन निर्वाह कृषि और आदिम निर्वाह कृषि में वर्गीकृत किया गया है। निर्वाह कृषि को दो में किया गया है, एक गहन निर्वाह कृषि और आदिम कृषि में। गहन निर्वाह कृषि क्या होता है? किसान के छोटे भूखंड पर साधारण औजारों और अधिक श्रम से खेती करता है। एक वर्ष में एक से अधिक फसलें उगाई जा सकती हैं। चावल मुख्य फसल होती है। अन्य फसलों में गेहूं, मक्का, दलहन, तिलहन ये सब शामिल है। आदिम निर्वाह कृषि क्या है? इसमें स्थानांतरित और चलवासी पशु चारण जो है वो शामिल है। स्थानांतरित कृषि क्या है? अमेजन बेसिन के संघनन वन क्षेत्र उष्णकटिबंधीय अफ्रीका, दक्षिण पूर्व एशिया और उत्तरी पूर्वी अमेरिका के भागों में प्रचलित है। यहाँ वृक्षों को काटकर जलाकर भूखंड को साफ किया जाता है। देखो झूम कृषि ना इसी का उदाहरण है, स्थानांतरित कृषि का है। तब राख बकों में मृदा में मिलाया जाता है तथा मक्का, आलू, कसावा, रतालू जैसे फसलों को उगाया जाता है। स्थानांतरित कृषि को कर्तन, देखो ये भी बोलते हैं स्थानांतरित कृषि को क्या कर्तन एवं दहन कृषि के रूप में जाना जाता है। इसका नाम पूछ लेता है अलग अलग। चलवासी पशुचारण देखते हैं। सहारा के अर्ध शुष्क और शुष्क प्रदेशों में मध्य एशिया और भारत के कुछ भाग जैसे राजस्थान तथा जम्मू कश्मीर कश्मीर में मतलब प्रचलित है। पशुचारक मुख्यतः भेड़, ऊँट, याक, बकरियां पालती है। पशुचारक और उनके परिवारों के लिए दूध, मांस, ऊन और सॉल वगैरह जो है या फिर खाल जो हो गया वो उत्पाद मतलब कि उत्पाद होता है इनका, इसको बेचते हैं ये लोग। और जो ऊन होता है इनका जैसे पश्मीना का साल वगैरह ये सब बहुत महंगा होता है। वाणिज्यिक कृषि क्या होता है? वाणिज्यिक कृषि में फसल उत्पादन और पशुपालन बाजार में विक्रय हेतु किया जाता है। इसमें विस्तृत कृषि क्षेत्र और अधिक पूंजी का उपयोग किया जाता है। अधिकांश कार्य मशीनों द्वारा किया जाता है। वाणिज्यिक कृषि में वाणिज्यिक अनाज कृषि, मिश्रित कृषि, रोपण कृषि शामिल है। वाणिज्यिक अनाज कृषि ये फसल वाणिज्यिक उद्देश्य से उगाई जाती है। गेहूं और मक्का समान रूप से उगाई जाने वाली फसलें। उत्तरी अमेरिका, यूरोप, एशिया के शीतोष्ण घास के मैदान वाणिज्यिक अनाज कृषि के प्रमुख क्षेत्र हैं। इसके बाद हम एक वीडियो करेंगे ज्योग्राफी की 2019 से लेके 2023 में जितने क्वेश्चन आए हैं ना, पूरे क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, ईयरली वाइज पूरे क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। 2011 वगैरह का भी क्वेश्चन देखेंगे। वो बहुत मतलब थोड़ी दो घंटे की हो सकती है क्लास हो या उससे कम भी हो सकती है, क्योंकि मैं टू एक्स की स्पीड में खुद ही बोलती हूँ तो हो सकती है, लेकिन आप उसको देखिएगा, काफ़ी हेल्पफुल होगा और वो फैक्ट के साथ होगा। मिश्रित कृषि भूमि का उपयोग भोजन व चारे की फसल उगाने और पशुधन पालन के लिए किया जाता है। यह यूरोप, पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, अर्जेंटीना, दक्षिणी पूर्वी ऑस्ट्रेलिया व न्यूजीलैंड व दक्षिण अफ्रीका में प्रचलित है। रोपड़ कृषि वाणिज्यिक कृषि का एक प्रकार है, जहाँ चाय, कहवा, काजू, रबड़, केला अथवा कपास एकल फसल उगाई जाती है। इसमें बृहद पैमाने पर श्रम पूंजी की आवश्यकता होती है। रोपड़ को दो बटे चार क्षेत्र विश्व के उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में पाए जाते हैं। मलेशिया में रबड़, देखो मलेशिया में ये भी मिलाने के लिए आ जाता है। मलेशिया में क्या पाया जाता है? रबड़। ब्राजील में कहवा, भारत में चाय इसके उदाहरण है। देखो ये तीनों जरूर मिलाने के लिए देगा। रोपड़ को दो बटे चार क्षेत्र विश्व के उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में बांटा जाता है। मलेशिया में रबड़, ब्राजील में कहवा यानी कॉफी, भारत में चाय हो गए इसके उदाहरण। मुख्य फसलें बढ़ती हुई जनसंख्या की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए विविध प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। खाद्य फसलें देखो क्या होती है, जैसे चावल हो गए, चावल को देखते हैं, यह विश्व की मुख्य खाद्य फसल है। यह उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय प्रदेशों का मुख्य आहार है। देखो ये याद रखना, ये चावल कैसे जगह पे उगाई जाती है, पहले उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय। चावल के लिए तापमान अधिक, देखो चावल के लिए तापमान चाहिए होता है, अधिक आर्द्रता एवं वर्षा की आवश्यकता होती है, इसलिए देखो जून वगैरह में चावल लगाया जाता है, उस टाइम पे बारिश होती है। यह फसल चीका युक्त जलोढ़ मृदा जिसमें जल रोकने की क्षमता हो सर्वोच्च ढंग से बढ़ती है। चीन चीन चावल उत्पादन में अग्रणी है। देखो चीन में सबसे ज़्यादा चावल उत्पादन होता है, उसके बाद सेकंड पे हमारा भारत आता है, थर्ड पे जापान, फिर श्रीलंका, उसके बाद मिस्र आता है। गेहूँ गेहूँ के वर्धन काल में मध्यम तापमान एवं वर्षा शस्य कर्तन मतलब फसल की कटाई के समय तेज धूप की आवश्यकता होती है। इसीलिए देखो गेहूँ जब गेहूँ का टाइम होता है ना तो उस टाइम पे गर्मी अप्रैल में चलता रहता है और तेज मतलब धूप की आवश्यकता होने लगती है। इसका विकास सुअपवाहित दो मतलब दोमट मृदा में सर्वोत्तम ढंग से होता है। गेहूँ संयुक्त राज्य अमेरिका, देखो गेहूँ में संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, अर्जेंटीना, रूस, यूक्रेन, ऑस्ट्रेलिया, भारत में विस्तृत रूप से उगाया जाता है। इस जगह पे भारत में शीत ऋतु में उगाया जाता है। भारत में भी देखो ठंडी के टाइम पे ही बोया जाता है गेहूं को। मक्का इसके लिए मध्य मध्यम तापमान, देखो मक्का के लिए मध्यम तापमान, वर्षा और अधिक धूप की आवश्यकता होती है। इसे सुअपवाहित उपजाऊ मृदा की आवश्यकता होती है। भारत, ब्राजील, चीन, रूस में उगाई जाती है मक्का। ये रेशे, अब रेशेदार देखो फसल यहाँ से भी पूछ लेता है। इसकी वृद्धि के लिए उच्च ताप, इसकी वृद्धि के लिए उच्च तापमान, हल्की वर्षा, 200 से दो दो सौ दो दस पाल रहित दिन और तेज चमकीली धूप की आवश्यकता होती है। यह काली और जलोढ़ मृदा में सर्वोत्तम उगती है। चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, ब्राजील मिश्र कसाब सॉरी कपास के अग्रणी उत्पादक है। यह सूती वस्त्र उद्योग के लिए एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है। अब पटसन देखते हैं हम लोग।
अब हम लोग पटसन देखते हैं। देखो पटसन से एक क्वेश्चन पूछ लेता है, सुनहरा रेशा किसको कहते हैं, उसमें रेशम वगैरह भी दिया रहेगा, तो जहाँ सुनहरा रेशा होगा बहुत से लोग रेशम को लगा देते हैं, लेकिन पटसन को सुनहरा रेशा कहा जाता है। यह जलोढ़ मृदा में अच्छे ढंग से विकसित होता है। इसे उच्च तापमान, भारी वर्षा और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। यह फलतः उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में उगाई जाती है। कहाँ पे उगाई जाती है? उष्णकटिबंधीय पेय फसल जैसे कॉफ़ी वगैरह हो गई, इसको देखते हैं हम। कॉफ़ी, इसके लिए गर्म, देखो कॉफ़ी के लिए कैसी जगह चाहिए होती है, इसके लिए गर्म एवं आर्द्र जलवायु, शुभ अपवाही दोमट मृदा की आवश्यकता होती है। इस, इन फसल वृद्धि के लिए ढाल अधिक उपयुक्त होती है। ब्राज़ील का कॉफ़ी, देखो ब्राज़ील में सबसे ज़्यादा मतलब कॉफ़ी उगाया जाता है। इसके पश्चात भारत और कोलंबिया में उगाया जाता है। चाय, चाय देखो चाय बागानों में उगाई जाने वाली एक पे, पेय फसल, इसकी को, कोमल पत्तियों की वृद्धि के लिए ठंडी जलवायु वर्ष भर सम, संवितरित होती है। उच्च वर्षा की आवश्यकता होती है, इसके लिए भू, इसके लिए सु अपवाहित दोमट मृदा और मंद ढाल की आवश्यकता होती है। चा, चाय देखो चाय तो हम लोग का सबका फेवरेट है। कृषि का विकास, कृषि विकास का संबंध बढ़ती जनसंख्या की बढ़ती जनसंख्या की मांग को पूरा करने के लिए कृषि के उत्पादन को बढ़ावा की दिशा में किए जाने वाले प्रयासों को कृषि विकास कहा जाता है। यह कई तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है। बोए गए क्षेत्र विस्तार करके, बोई जाने वाली फसलें की संख्या बढ़ाकर, सिंचाई की सुविधाओं में सुधार करके, उर्वरकों और उपज देने वाले बीजों को, बीजों का उपयोग द्वारा। कृषि का मशीनरीकरण भी कृषि के विकास का एक अन्य पहलू है। कृषि के विकास का चरम लक्ष्य खाद्य सुरक्षा को बढ़ाना है। कृषि का विकास विश्व के विभिन्न भागों में विभिन्न गतियों से हुआ है। अधिक जनसंख्या वाले विकासशील देश से अधिकतर गहन कृषि करते हैं, जहाँ छोटी छोटी जोतों पर सामान्यतः जीविका, जीवी मतलब कि जीविका के लिए फसलें उगाई जाती है। बड़ी जोतें वाणिज्यिक कृषि के लिए अत्यधिक उपयोग होती हैं, उपयोगी होती हैं। जैसे कि संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में विकासशील देशों में गहन कृषि करते हैं। भारत, भारत का देखते हैं हम लोग। किसान एक दशमलव पाँच हेक्टेयर में कृषि करता है। बीज उर्वरक बाजार से लाता है, ट्रैक्टर, ट्रैक्टर जो हो गया नलकूप भाड़े पर लेते हैं, खेती के लिए ऋण भी लेता है। सारा काम किसान का परिवार करता है। फसल को मंडी में बेचने भी खुद वही लोग जाते हैं। विकसित देशों में बड़े फॉर्म कृषि करते हैं। विकसित देशों में बड़े फॉर्म जो है वो कृषि करते हैं। अमेरिका में 250 हेक्टेयर बड़े फॉर्म में मक्का, सोयाबीन, गेहूं, चुकंदर उगाई जाने वाली कुछ महत्वपूर्ण फसलें हैं। अमेरिका वगैरह में जो है ना 250 हेक्टेयर बड़े फॉर्म में मक्का, सोयाबीन, गेहूं, चुकंदर उगाई जाने वाली कुछ महत्वपूर्ण फसल हैं। वैज्ञानिक उर्वरक कार्यक्रम की योजना बनाने में मदद करते हैं और रासायनिक उर्वरकों और जो कीटनाशी हो गए या फिर पीड़कनाशी जो होते हैं आवश्यकता अनुसार प्रयोग करने वाले उसकी मदद करता है। वहाँ ट्रैक्टरों, बीज बोने की मशीनों, संयुक्त हार्वेस्टर और शेयर थ्रेशर का उपयोग किया जाता है। कृषि संबंधित विविध संक्रियाओं में मदद करता है। अनाज स्वचालित अन्य भंडार में संचित किए जाते हैं अथवा बाजार अभिकरणों में भेजे जाते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में किसान एक व्यवसायी की तरह काम करता है, ना कि खेतिहर इंसान की तरह काम करता है। अगला हमारा चौथा चैप्टर है उद्योग, इसको देखते हैं अब हम लोग।
उद्योग उद्योग का संबंध आर्थिक गतिविधि से है जो वस्तुओं के उत्पादन, खनिजों के निष्कर्षण, सेवाओं की व्यवस्था से संबंधित है। इस प्रकार लोहा इस्पात उद्योग वस्तुओं के उत्पादन से संबंधित है। कोयला खनन उद्योग कोयलों को धरती से निकालने से संबंधित है तथा पर्यटन सेवा देने से संबंधित उद्योग देखते द्वितीयक क्रियाकलाप जो है, द्वितीय विनिर्माण में कच्चे माल को लोगों के लिए अत्यधिक मूल्य के उत्पादों के रूप में परिवर्तित किया जाता है। जैसा कि आपने देखा है, लुगदी कागज़ के रूप में और कागज़ अभ्यास पुस्तिका के रूप में। उद्योग का वर्गीकरण, उद्योगिक का वर्गीकरण कच्चा माल आकार और स्वामित्व के आधार पर किया जाता है। कच्चा माल आधारित, कच्चे माल के उपयोग के आधार पर उद्योग कृषि आधारित, खनिज आधारित, समुद्र आधारित और वन आधारित हो सकते हैं। कृषि आधारित उद्योग कच्चे माल के रूप में वनस्पति और जंतु आधारित उत्पादकों का उपयोग करते हैं। खाद्य संसाधन, वनस्पति तेल, सूती वस्त्र, डेयरी उत्पाद, चर्म उद्योग कृषि आधारित उद्योगों के उदाहरण हैं। खनिज आधारित उद्योग प्राथमिक उद्योग हैं जो खनिज अयस्कों का उपयोग कच्चे माल के रूप में करते हैं। उन इन उद्योगों के उत्पाद में अन्य उद्योगों का पोषण करते हैं। अयस्क से निर्मित लोहा खनिज आधारित उद्योग का उत्पादन है। यह कई अन्य उत्पादकों एवं विनिर्माण के लिए कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करते हैं, जैसे भारी मशीनें, भवन निर्माण सामग्री तथा रेल के डिब्बे बनाने में। आकार के आधार पर उद्योग, आकार के आधार पर उद्योग, आकार आकार से तात्पर्य निवेश, पूंजी, लोगों की संख्या, उत्पादन की मात्रा। लघु उद्योग क्या होते हैं? कुटू, कुटीर या घरेलू उद्योग, छोटे छोटे आकार के जो उद्योग हैं, इसमें कम पूंजी, कम उत्पादन, उत्पादन हाथ द्वारा कम प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल होता है। रेशम बुनाई व खाद्य का कार्यक्रम जो है ना, इसी के उदाहरण हैं। बृहत आकार उद्योग, ज़्यादा पूंजी, बड़े पैमाने पे ये उत्पादन, उच्च स्तर प्रौद्योगिकी विकास किया जाता है। ऑटोमोबाइल और भारी मशीनों का उत्पादन बड़े पैमाने के उद्योग के इसके उदाहरण है। स्वामित्व के आधार पर उद्योग जो है, निजी निजी क्षेत्र के उद्योग, इनका स्वामित्व और संचालन या तो एक व्यक्ति द्वारा, एक व्यक्तियों के समूह द्वारा किया जाता है। सार्वजनिक क्षेत्र, इनका स्वामित्व और संचालन सरकार द्वारा होता है, जैसे Hindustan Aeronautics Limited, Steel Authority of India Limited. संयुक्त क्षेत्र क्या होता है, इसको देखते हैं हम लोग। संयुक्त क्षेत्र, इनका स्वामित्व और संचालन राज्यों एवं व्यक्तियों अथवा व्यक्तियों के समूह द्वारा होता है, जैसे मारुति उद्योग लिमिटेड। सहकारी क्षेत्र के उद्योग, इनका स्वामित्व और संचालन कच्चे माल के उत्पादकों और पूर्ति करो काम का मतलब कामगार जो होते हैं उनके द्वारा होता है, जैसे Anand Milk Union Limited, Sudha Dairy. उद्योग, उद्योगों के अवस्थित को प्रभावित करने वाले कारक संचार, परिवहन, भूमि, विद्युत, श्रम, पूंजी, बाजार, कच्चा माल, जल। औद्योगिक प्रदेश क्या होते हैं? औद्योगिक प्रदेश का विकास तब होता है जब कई तरह के उद्योग एक दूसरे के निकट होते हैं, वे अपनी निकटता लाभ आपस में बांटते हैं। प्रमुख औद्योगिक प्रदेश पूर्वोत्तर अमेरिका, मध्य यूरोप, पूर्वी एशिया। अधिकांश उद्योग जो होते हैं ना, शीतोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों के समुद्री पत्तनों, विशेषतः कोयला क्षेत्र के निकट हैं। भारत में औद्योगिक प्रदेश देखते हैं, मुंबई, पुणे, मतलब मुंबई पुणे समूह, बैंगलोर, तमिलनाडु प्रदेश, हुगली प्रदेश, अहमदाबाद, बड़ौदा और छोटा नागपुर। प्रमुख प्रदेश जो है विशाखापट्टनम, गुंटूर, औद्योगिक प्रदेश, गुड़गांव, दिल्ली, मेरठ, कोल्लम, तिरुवनंतपुरम। सनराइज उद्योग, सनराइज उद्योग क्या होता है? उभरते उद्योग को कहते हैं। उदाहरण प्रौद्योगिकी, स्वास्थ्य लाभ, सरकार ज्ञान। प्रमुख उद्योग क्या होता है? विश्व के प्रमुख उद्योग लौह, इस्पात, सूती वस्त्र उद्योग और सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग है, मतलब इसके उद्देश्य उदाहरण हैं। लोहा इस्पात उद्योग जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन, जापान, रूस। वस्त्र उद्योग में भारत फर्स्ट पे है, फिर हांगकांग, दक्षिण कोरिया, जापान, ताइवान। सूचना प्रौद्योगिकी में मध्यवर्ती कैलिफोर्निया के सिलिकॉन घाटी भारत के भारत में बेंगलुरु में प्रदेश में स्थित है। प्रगलन क्या है? एक ऐसी क्रिया जिसमें धातुओं को उसमें अयस्कों द्वारा गलनांक से अधिक ताप पर निष्कर्षण किया जाता है। लौह इस्पात उद्योग यह एक यह एक जो है पोषक है। इसका उत्पादन अन्य उद्योग के लिए कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है। इसमें अधिक निवेश, श्रम, पूंजी, स्थान और संरचना अधिक अधिक लगती है। टन कोयला प्लस चार टन अयस्क प्लस एक टन चूना पत्थर बराबर एक टन इस्पात मतलब बनता है। इस्पात को कठोर करने के लिए इसमें एल्युमिनियम, निकिल, तांबा की थोड़ी मात्रा डाली जाती है। यह उद्योग मेरुदंड कहलाता है। यह मतलब क्या कहलाता है? मेरुदंड। भारत में इस्पात उद्योग, देखो इसको याद रखना, भारत में भिलाई जो है ये छत्तीस, भिलाई उद्योग जो है छत्तीसगढ़ में, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में, जमशेदपुर झारखंड, राउरकेला उड़ीसा में, विजयनगर कर्नाटका में और विशाखापट्टनम जो है आंध्र प्रदेश में, और सलेम जो है तमिलनाडु में। इसके बारे में हम लोग देखते हैं। जमशेदपुर जो है ना उन्नीस सौ सैंतालीस में पूर्व केरल एवं कारखाना टिस्को जिसको बोलते हैं, उन्नीस सौ सैंतालीस में इसका हुआ था स्थापना। इसके बाद सरकार ने इसे अपने हाथ में ले लिया और लोहा इस्पात संयंत्र स्थापित किया। 1907 में टिस्को की शुरुआत की गई थी। बाद में सांची का नाम बदलकर जमशेदपुर रखा गया। यह सर्वाधिक सुविधाजनक स्थान पर है। पीटर्सबर्ग क्या है? संयुक्त राज्य अमेरिका का महत्वपूर्ण इस्पात नगर है पीटर्सबर्ग। कच्चा कच्चा कोयला पीटर्सबर्ग में ही है। लौह इस्पात जो है मिनेसोटा की लोहे की खानों से 1500 किलोमीटर दूर मिनेसोटा में है। बाजार तक माल जल रेल के माध्यम से जाता है। टेक्सटाइल क्या है? लैटिन शब्द टोकू सिरे से मतलब उत्पन्न हुआ किया गया, जिसका अर्थ है बुनना। सूती वस्त्र उद्योग धागे से कपड़े की बुनाई एक प्राचीन कला है। कपास, ऊन, सिल्क, जूट और पटसन का प्रयोग वस्त्र निर्माण में होता है। उपयोग में लाए गए कच्चे माल के आधार पर वस्त्र उद्योग का वर्गीकरण किया जा, जा सकता है। रेशे वस्त्र उद्योग के कच्चे माल हैं। रेशे प्राकृतिक या मानव निर्मित हो सकते हैं। प्राकृतिक रेशे ऊन, सिल्क, कपास, जूट से प्राप्त किए जाते हैं। मानव निर्मित रेशों में नायलॉन, पॉलिस्टर, एक्रिलिक और रेयान आदि जो है वो शामिल हैं। सूती वस्त्र उद्योग विश्व के प्राचीनतम उद्योगों में से एक है। अठारहवीं सदी में औद्योगिक क्रांति हुई। भारत में काली कालीकट, मछलीपट्टनम, सूरत में सूती वस्त्र उत्पादन के केंद्र हैं। पहला वस्त्र मिल जो है मुंबई में अठारह सौ चौवन में स्थापित किया गया था। कानपुर, अहमदाबाद हो गया, मुंबई, कोलकाता, लुधियाना, पानीपत जो है इसके महत्वपूर्ण केंद्र हैं।
अहमदाबाद अहमदाबाद अठारह में यहाँ पहली सूती मिल स्थापित हुई थी। यह यथाशीघ्र मुंबई के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा वस्त्र निर्माता नगर बन गया। अहमदाबाद को प्राय भारत का जो है वर्क मैनचेस्टर कहा जाता है। ओसाका ओसाका जापान का एक महत्वपूर्ण केंद्र है। यह जापान का मैनचेस्टर के नाम से भी जाना जाता है। ओसाका में सूती वस्त्र उद्योग का विकास कई भौगोलिक कारणों से हुआ है। हाल ही में सूती उद्योग का स्थान अन्य उद्योग जैसे लौह इस्पात, जहाज रानी, ऑटोमोबाइल, विद्युत उपकरण व सीमेंट लेते जा रहे हैं। सूचना प्रौद्योगिकी, सूचना उद्योग सूचना के संग्रहण, प्रक्रम और वितरण को व्यवहार में लाते हैं। वर्तमान में यह उद्योग भूमंडलीय हो गया है। प्रौद्योगिकी, राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक परिवर्तन के कारण ऐसा मुख्य कारक जो इस उद्योग की अवस्थिति को निर्धारित करते हुए संसाधन उपलब्धता, लागत और अवसंरचना बुनियादी ढांचा है। सूचना प्रौद्योगिकी उद्योग के मुख्य नाभि क्षेत्र कैलिफोर्निया के सिलिकॉन घाटी और भारत के बेंगलुरु में स्थित है। भारत के महानगरीय केंद्रों में अन्य उभरते सूचना प्रौद्योगिकी नाभिकीय क्षेत्र हैं, जैसे मुंबई, नई दिल्ली, हैदराबाद, चेन्नई, गुड़गांव, पुणे, कोची, चंडीगढ़ आदि। अब हम लास्ट चैप्टर देखते हैं, मानव संसाधन। लोग लोग ही एक राष्ट्र के सबसे बड़े संसाधन होते हैं। प्रकृति की दे, देन केवल उस समय महत्वपूर्ण होती है जब लोगों के लिए उपयोगी होती है। लोग अपनी आवश्यकताओं और योग्यताओं से उसे संसाधन में परिवर्तित करते हैं। इस इस प्रकार मानव संसाधन में अंतिम संस्थान संसाधन है। जनसंख्या का वितरण पृष्ठ जो है पृष्ठ जिस प्रकार लोग फैले हैं उस उसे जनसंख्या वितरण का प्रतिरूप कहते हैं। विश्व की जनसंख्या का नब्बे परसेंट भाग जो ये देखो नब्बे परसेंट भाग पे जो है ना तीस परसेंट पर ही लोग निवास करते हैं। मान लीजिए पूरा सौ परसेंट मान लीजिए है, इस पर सिर्फ तीस परसेंट ही लोग निवास करेंगे। जनसंख्या का अत्यंत वितरण जो है अत्यंत असमान है। कुछ क्षेत्र बहुत घने बसे हैं और कुछ मतलब बहुत ज़्यादा विरल है। विश्व के घने आबादी वाले देश चीन हो गया, भारत हो गया, यूएसए हो गया, इंडोनेशिया, ब्राजील, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नाइजीरिया, रूस, जापान। विश्व की वर्तमान सात दशमलव सात अरब क्षेत्रफल के अनुसार विश्व के दस सबसे बड़े देश हैं। रूस देखो फर्स्ट पे रूस है, फर्स्ट पे रूस है, सेकंड पे कनाडा है, थर्ड पे संयुक्त राज्य अमेरिका है और चौथी पे चीन है। वहीं अगर पांचवें पे देखें तो पांचवें पे देखो चौथे पे जो है वो हो गया वो चीन। अगर आपका भारत में पूछे तो भारत क्या है, अब हमारे सातवें नंबर पे है क्षेत्रफल की दृष्टि से। आर्थिक कारक औद्योगिक क्षेत्र रोजगार के अवसर प्रदान करते हैं। लोग बड़ी संख्या में इन क्षेत्रों की ओर आकर्षित होते हैं। उदाहरण के लिए मुंबई। जीवन प्रत्याशा, यह उन वर्षों की संख्या है जिसमें औसत व्यक्ति के जीवित रहने की आशा की जा सकती है। जनसंख्या परिवर्तन, जनसंख्या परिवर्तन से तात्पर्य एक निश्चित अवधि के दौरान लोगों की संख्या में परिवर्तन से है। जन्म और मृत्यु मृत्यु की संख्या में परिवर्तन के कारण 1800 में विश्व की जनसंख्या एक अरब हो गई थी। 150 वर्षों बाद 1950 के प्रारंभ में विश्व की जनसंख्या तीन अरब पहुंच गई। इसे प्राय जनसंख्या विस्फोट कहते हैं। 1999 में 50 वर्ष में कई अवधि से कम से कम जनसंख्या दुगनी छह अरब हो गई थी। इसका मुख्य कारण है खाद्य आपूर्ति, औषधियों के कारण मृत्यु दर कम हो, होना, जब जबकि जन्म दर भी अभी भी बहुत अधिक रही है। जन्म दर देखो क्या होता है, कैसे निकालते हैं। प्रति एक हजार व्यक्तियों पर जीवित जन्मों की संख्या का मतलब मापा जाता है। मृत्यु दर प्रति एक हजार व्यक्तियों पर मृतकों की संख्या में मापा जाता है।
प्रवास किसी क्षेत्र में विशेष लोगों के आने जाने को प्रवास कहते हैं। प्राकृतिक वृद्धि, जन्म और मृत्यु जनसंख्या परिवर्तन के को प्राकृतिक मतलब इसके कारण है। उत्प्रवासी वे लोग होते हैं जो देश को छोड़ते हैं, अप्रवासी वो होते हैं जो मतलब वे लोग होते हैं जो देश में आते हैं, ठीक है। प्रवास के कारण रोजगार, शिक्षा, स्वास्थ्य सुविधाएं। जनसंख्या परिवर्तन के प्रतिरूप देखते हैं हम लोग। वृद्धि की दर विश्व में अलग अलग है। केन्या में जनसंख्या वृद्धि दर ऊंची है। उन देशों में जन्म दर, मृत्यु दर दोनों ही ऊंचे हैं। यूनाइटेड किंगडम में निम्न दर मतलब निम्न जन्म दर है और मृत्यु दर के कारण जनसंख्या वृद्धि की दर जो है मंद है। जनसंख्या संगठन, यह संगठन जो है ना, ये एक संसाधन के रूप में लोगों की भूमिका को समझने के लिए हमें उनके गुणों के बारे में जानने की आवश्यकता होती है। लोग अपनी आयु, लिंग, साक्षरता स्तर, स्वास्थ्य दशाओं, व्यवसाय और आय के स्तर एक दूसरे से भिन्न होते हैं। लोगों की इन विशेषताओं के बारे में जानना आवश्यक है। जनसंख्या संगठन की संरचना को दर्शाता है। जनसंख्या संगठन जो है हमारी यह जानते जानने में सहायता करता है कि कितने पुरुष और कितनी स्त्रियां, वे किस आयु वर्ग के हैं, कितनी शिक्षित है वो और किस प्रकार के व्यवसाय में लगे हैं, उनकी आय का क्या स्तर और स्वास्थ्य दशाएं कैसी हैं। जनसंख्या पिरामिड, जनसंख्या पिरामिड एक, एक दे, मतलब जो है देश जनसंख्या संगठन का अध्ययन करने की एक रुचिकर विधि जनसंख्या पिरामिड है, जिसे आयु लिंग पिरामिड भी कहते हैं। यह जनसंख्या पिरामिड दर्शाता है कुल मतलब पिरामिड कैसे दर्शाता है? कुल जनसंख्या विभिन्न आयु वर्गों में विभाजित। उदाहरण के लिए पाँच से नौ, पाँच से नौ वर्ष, दस से चौदह वर्ष कुल जनसंख्या का प्रतिशत इन वर्गों में से प्रत्येक वर्ग में पुरुष स्त्रियां उपविभाजित हैं। पंद्रह से कम आयु के युवा आश्रित, दूसरा पैंसठ से कम आयु के लोग वृद्ध आश्रित, पंद्रह से पैंसठ आयु वर्ग जो है कार्यरत है, जो सक्रिय वर्ग में है। एक देश जो एक दो जो है जनसंख्या पिरामिड जिसमें जन्म दर मृत्यु दर दोनों ही ऊंचे आधार पर चौड़ा और ऊपर तीव्रता से सकरा होता जाता है। ऐसा इसलिए होता है कि बच्चे जन्म लेते हैं उनमें से अधिकतर की मृत्यु शैशव काल में ही हो जाती है, कुछ ही बड़े हो पाते हैं। जिन देशों में मृत्यु दर विशेष रूप से छोटे बच्चों का कम हो रहा है, युवा आयु वर्ग का पिरामिड चौड़ा है, क्योंकि शिशु प्रौढ़ावस्था तक जीवित रहते हैं। यह भारत के पिरामिड में दृष्टिगोचर होता है। इस प्रकार की जनसंख्या युवा सापेक्ष अधिक है। इसका अर्थ मजबूत और वर्धमान बढ़ती हुई श्रम शक्ति है। फिर ये चैप्टर भी समाप्त हो गया है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you.